हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जैसे कि छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी Kanpur University से रिलेटेड ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, स्नातक, परास्नातक, एलएलबी समेत विभिन्न पाठ्यक्रम के बचे हुए वाइवा व प्रैक्टिकल अब संबंधित महाविद्यालय करा सकेंगे। उन्हें सोशल डिस्टेंस के साथ कोविड नाइन्टीन के सभी प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। यह फैसला छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी यानी CSJMU की परीक्षा समिति में हुआ। वहाँ सेमेस्टर व वार्षिक परीक्षा को लेकर लंबी चर्चा चर्चा हुई। अंत में कोई तिथि तय नहीं हुई, लेकिन यह तय हुआ कि परीक्षा दो चरणों में होगी। पहले फेज में स्नातक व परास्नातक के अंतिम वर्ष की परीक्षाएं होंगी और दूसरे फेज में बाकी वर्षों की होंगी। तो फ्रेंड्स, लगातार जो स्टूडेंट में डाउट बना हुआ है, जो यूनिवर्सिटी लगातार जो डाउट क्रिएट कर रही, तो उसके बीच एक जो बैठक हुई है, ये बुधवार को बैठक हुई है। ये देखिए, CSJMU की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता की अध्यक्षता में बुधवार को परीक्षा समिति की बैठक हुई। बैठक में सिर्फ वार्षिक व सेमेस्टर परीक्षा करवाने पर ही चर्चा हुई। लंबी चर्चा के बाद तय हुआ कि जिन जिलों में स्थिति सामान्य है वे वाइवा या प्रैक्टिकल करा सकते हैं। इसके अलावा अन्य जिलों के भी अन्य जिलों के कॉलेज जो कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल फॉलो कर वाइवा प्रैक्टिकल ले सकते हैं, वे भी करा सकते हैं। वाइवा व प्रैक्टिकल के लिए पैनल बना हुआ है, उसमें स्थानीय जिलों के शिक्षकों को भी शामिल किया जाएगा, जिससे कॉलेजों में कोई भी दिक्कत ना हो। परीक्षा को लेकर कोई भी तिथि अभी तय नहीं हुई है। लॉकडाउन खुलने के बाद तिथि को लेकर अंतिम फैसला लिया जाएगा। अभी तक तय हुआ है कि अंतिम वर्ष के उन विषयों की परीक्षाएं सबसे पहले कराई जाएंगी जिसमें छात्रों की संख्या कम है। इसके बाद अधिक संख्या वाले छात्रों के पाठ्यक्रमों की परीक्षा होगी। इसके बाद अन्य वर्षों की परीक्षा का शेड्यूल तैयार होगा। कुलपति ने सेमेस्टर पाठ्यक्रम के लिए 20 जून तक कोर्स पूरा कराने का निर्देश दिया है। हालांकि इसके लिए परीक्षा की तिथि तय नहीं हो, हो सकी है, मगर यह तय हुआ कि स्कूल कॉलेज खुलने के 15 दिन तक छात्रों को पढ़ाई का मौका दिया जाए। इसके बाद ही परीक्षाएं शुरू होंगी। पीएचडी पाठ्यक्रम पर भी चर्चा हुई है। तो फ्रेंड्स, एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, जो स्टूडेंट में लगातार डाउट बना हुआ है। यूनिवर्सिटी जो डाउट लगातार क्रिएट कर रही थी, कभी कह रही थी जून में परीक्षाएं होंगी, कभी जुलाई में परीक्षाएं होंगी, कभी प्रमोशन, लगातार ज्ञापन दो दिए दिए जा रहे थे। उनके बीच बुधवार को बैठक हो गई है छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी, जिसकी अध्यक्षता की है CSJMU की कुलपति नीलिमा गुप्ता जी ने। और इसमें स्पष्ट कहा गया है कि दो फेजेज में परीक्षाएं होंगी, लेकिन यह निर्णय अभी तक नहीं लिया गया कि परीक्षाएं कब से होंगी। लेकिन यह निर्णय ले लिया गया है कि परीक्षाएं होंगी और दो फेजेज में होंगी। कब से होंगी ये निर्णय नहीं, नहीं लिया गया, ना ही अभी शेड्यूल तैयार किया गया है। और जो लगातार ज्ञापन दिया जा रहे हैं यूनिवर्सिटी को, रजिस्ट्रार को कि प्रमोशन दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा। लगातार जो स्थिति खराब हुई है उसमें स्टूडेंट के साथ कोई भी खिलवाड़ ना हो, उनके स्वास्थ्य के साथ कोई भी खिलवाड़ ना हो, ऐसे में स्टूडेंट को प्रमोशन दिया जाए। जो लगातार ज्ञापन दिए जा रहे हैं उनके बीच यूनिवर्सिटी ने प्रमोशन के बारे में कोई भी खबर स्पष्ट नहीं की है की है कि प्रमोशन दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा। स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कानपुर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel.